यही से पहले तो identify हो जाना चाहिए सर चार हजार यूनिट के लेवल पे काम कर रहा है जब तो cost per unit 3.75 है पांच हजार यूनिट के लेवल पे जब काम कर रहा है तो cost per unit 3.5 है सर ये खर्चा per unit के हिसाब से variate करा है समझा रहा है अब per unit के हिसाब से अगर ये खर्चा variate किया है तो अभी तक के हिसाब से तो ये फिर fixed खर्चा लगता है क्योंकि fixed खर्चा per unit के basis पे variate करता है लेकिन in totality सेम रहता है एक बड़ी total निकाल के देखो 4000 into 3.75 ये आता है 15,000 और 5000 into 3.5 ये आता है 17,500 तो सर ये खर्चा तो in totality में भी variate कर गया और ये खर्चा per unit के हिसाब से भी variate कर गया तो ये खर्चा कौन सा खर्चा हो गया अब इस question में सर ये semi variable है फिर समझा है आपको ये तो यहां तक आपके पास जो डेटा दे रखा है खर्चे का इस question में semi variable का दे रखा है पहले तो यहां से identify हो गया break even point आपको दे रखा है 6000 units, units में बता रखा है और आपसे मांगा है variable cost per unit बड़ा असान है पहले आपने identify कर लिया सर इस question में यही trick थी और by the way आपकी reference के लिए ये question भी आपका November 2019 19 के exam का question है so basically इस question में यही trick थी बस कि यहां तक के data से यह समझ पाना कि यह खर्चा semi variable है अब सर semi variable में इसे variable का component अलग करने के लिए आपको simple सा formula लगाना है difference in total cost divided by difference in units आपके पास variable cost per unit आजाएगी आईए तो पहले तो units average cost total cost तो सर जब 4000 units के level पे काम करते हैं तो 3.75 average cost और total cost आती है 15,000 जो हमने अभी निकाल के देखी और 5000 units के level पे जब काम करते हैं तो सर average cost है per unit 3.5 रुपे और total आता है यह 17,500 तो पहले concept explain कर देंगे as shown above this cost cost variates in totality as well as in sorry as well as on per unit basis therefore this is semi variable cost पहले तो सर आपको यह concept explain करना पड़ेगा एक बर ही आपने यह concept explain कर दिया कि भई totality और per unit दोनों के हिसाब से यह खर्चा variate किया इसी लिए यह खर्चा semi variable खर्चा है अब सर आपका पहला part हो जाएगा बड़े अराम से variable cost per unit यही मांगा था आपसे सबसे पहले तो पहले एक्जाम में हमेशा पहले formula code करेंगे difference in cost divided by difference in units 17,500 minus 15,000 divided by 5,000 minus 4,000 यह solve करेंगे आपके पास variable cost per unit आ जाएगी 17,500 minus 15,000 divided by 2,500 2.5 per unit तो अज़र यह तो आगया आपके पास पहला part हो गया इसका variable cost per unit आपसे पूछा था वो आपने निकाल दिया फिर आपसे second part पे पूछा है fixed cost यह भी इसी से related है बिलकुल आसान fixed cost is equal to simple सी बात total cost minus variable cost कर दो आपके पास fixed cost आ जाएगी अब आपकी मर्जी है आप 5000 वाले units वाले data पे लगाना चाहते हैं 4000 पे क्योंकि fixed cost है units के हिसाब से totality में variate नहीं करती है तो sir किसी भी data पे लगा लो answer same आएगा आपकी reference के लिए मैं दोनों पे लगा के एक बड़ी दिखा देता हूँ तो पहले अगर हम on 4000 units के data के according अगर करते हैं तो sir total cost थी वहाँ पे 15,000 हमने उपर अभी निकाल के दिखाई minus units है 4000 variable cost per unit 2.5 है यहां से आपके पास fixed cost आ जाएगी 4000 multiply by 2.5 minus 15,000 यह आ गई 5000 समझा गया और इसको आप on 5000 units भी करके दिखा सकते हो आपकी मर्जी है किसी भी एक पे पे पर बे करके दिखा दिजेगा यहां पे total cost 17,500 minus units 5000 into 2.5 इसको solve करेंगे आंसर सेम आएगा 5000 समझाया तो कोई भी एक करके दिखा दिजेए क्योंकि fixed cost है यह सेम ही रहेगी last part आप से इस question में पूछा था PV ratio profit volume ratio बड़ा simple है यह भी देखिए आपको इस question में break even point in units दे रखा है break even point in units इसका formula क्या होता है sir fixed cost divided by contribution per unit यह होता है formula आपको break even point in units question में दे रखा है 6000 fixed cost आपने अभी खुद निकाली है 5000 divided by contribution per unit यह नहीं है यह आ जाएगा बलकी यहां से ठीक है ना therefore contribution per unit यह आ जाएगा आपके पास 5000 divided by 6000 0.833 आगे so on 3333 है अच्छा अब आपके पास एक बात बताईए working note की terms में बात कर रहा हूँ selling price लिखते हैं minus करते हैं उसमें से variable cost आपके पास contribution आता है contribution अभी आपने निकाला 0.833 आपके पास variable cost per unit आप निकाल चुके हो 2.5 तो आपके पास selling price आ जाएगी बिलकुल आ जाएगी 0.8333 plus 2.5 तो selling price आ गई आपके पास 3.3333 आगे so on 33 sir selling price आ चुकी है contribution per unit आ चुका है PV ratio is equal to contribution per unit per unit के basis पे लगा देंगे divided by selling price per unit multiply by 100 as simple as that 0.833 divided by 3.3333 into 100 आपके पास PV ratio आ जाएगी यह आ जाएगा round off करके 24.999 आ रहा है तो round off करके हमने इसको 25% बना दिया यह सर आपके 3rd part का answer PV ratio भी आ गई समझाए आपको यह वैसे यह question हमारी book में भी था same question और past year में भी काफी बारी आया हुआ इस तरी के question budget में से आएगे पढ़ना start करते है a single product company estimate its sales for the next quarter wise for the next year quarter wise as under आपको next year का quarter wise का sales का data आपको दिया हुआ है the opening stock of finished goods is 10,000 units and the company expects to maintain the closing stock of finished goods at 16,250 units at the end of the year so basically आपको finished goods की बात कर रखिये पहली बात finished goods का opening stock आपको 10,000 दे रखा है और finished goods का closing stock आपको 16,250 दे रखा है at the end of the year पहली बात आपको जो sales का data था वो quarter wise दे रखा है और जो ये finished goods का opening और closing stock का data है ये आपके पास yearly है मतलब पूरे साल का opening और closing आपको दे रखा है the production pattern in each quarter is based on 80% of the sales of the current quarter and 20% of the sales of the next quarter so basically इस line में question ने बोल दिया कि किसी भी particular quarter में production कितनी करनी है उस particular quarter में जितनी sales होगी उसका 80% plus next quarter की sales का 20% इस current quarter में हम बना के रखेंगे मतलब अगर example के लिए मैं बात करूँ first quarter की जैसे बात करें माननो first quarter में कितनी production करनी है ये मिरे को निकालना हो तो first quarter में 30,000 units बेचनी है इसका 80% plus second quarter में 37,500 units बेचेंगे इसका 20% ये जो भी total आएगा ये हम quarter one में ही produce करके रखेंगे इसी तरही के से quarter two का इसी तरही के से quarter three का and so on आगे तो यहां तक आप से जो बात कर रखी थी इस paragraph में वो finished goods से related और production से related बाते थी आगे the opening stock of raw material तो ध्यान रखिएगा अब आपके पास जो data दे रखा है वो raw material का है the opening stock of raw material in the beginning of the year is 10,000 kg and closing stock at the end of the year is required to be maintained at 5,000 kg तो आपको पूरे साल का ही opening stock of raw material और closing stock of raw material दे रखा है तो प्लीज ध्यान रखिएगा sales का data quarter wise था opening closing stock of finished goods की बात कर लू या opening closing raw material के stocks की बात कर लू वो आपको yearly दे रखा है year wise दे रखा है each unit of finished output requires 2 kg of raw material ठीक है ये तो raw material consumption का data दे दिया the company proposes to purchase the entire annual requirement of raw material in the first three quarters in the proportion and at the prices given below पूरे साल में जतना material परचेस करना है entire annual requirement पूरे साल की raw material की requirement को हम तीन बार में purchase करेंगे तीन quarters में मतलब sales तो होगी चार quarters में production भी होगी चार quarters में लेकिन जो production करने के लिए पूरे साल का raw material चाहिए वो हम पहले तीन quarters में ही मंगवा लेंगे पूरे साल की production का 30% पहले quarter में आ जाएगा 50% second quarter में आ जाएगा और remaining 20% third quarter में आ जाएगा और किस-किस rate पर आएगा वो आपको यहाँ पर दे रखे यह है आपके पास question का data the value of opening stock of raw material is 20,000 यह जो आपको raw material का opening stock 10,000 kg दे रखा है इसकी value 20,000 रुपे है मतलब जो मेरा opening stock है वो per unit 2 रुपे के हिसाब से है मतलब फिर इसकी जरूरत कहां पर पड़ेगी वो तो अभी देखेंगे present the following for the next quarter wise next year quarter wise आपको बनाना है सबसे पहले production budget तो पहले एक-एक data पर काम करते हैं तो सबसे पहले तो आपको production budget मांगाए और quarter wise बनाना है ठीक है ना आईए तो यह आपका solution one सबसे पहले production budget बनाना है तो पहले तो एक-एक बरी format बना लेते हैं इसका पुरा यहाँ पे particulars first quarter, second quarter, third quarter and fourth quarter ठीक है ना अच्छा पहले एक-बरी format बना लेते हैं क्या था इसका पुरा format सर जो sales करनी है वो तो बनानी ही पड़ेंगी तो sales की units प्लस जो closing stock of finished goods बचाना है वो भी बनाना पड़ेगा closing stock of finished goods minus जो already बना हुआ है opening stock of finished goods जो already बना हुआ है वो नहीं बनाना है यहाँ से जो net आएगा हमारे पास वो हमारी production आ जाएगी ठीक है ना पहले यहाँ पे जो भी data question में as it is दिया हुआ है पहले उसको fit कर लेते हैं फिर देखते हैं अब हमें क्या compute करना पड़ेगा क्या नहीं वैसे बिल्कुल असान है आपको तीनों चारों quarters की sales दे रखी है 30,000 और 37,500 30,000 37,500 third quarter में है 41,250 और last quarter में थी 45,000 ठीक ना अच्छा अब आपको the opening stock of finished goods is 10,000 units आपको finished goods का opening stock दे रखा है पूरे साल का जो पूरे साल का opening stock है क्या मैं कह सकता हूँ पहले quarter का भी opening stock तो वही होगा योगि year भी first April से ही start होगा पहला quarter भी first April से ही start होगा तो sir opening stock आपको पहले quarter का दे रखा है 10,000 ठीक है जी इसी तरीके से पूरे साल का closing stock 16,250 है वही पूरे साल का जो closing stock होगा वो आखरी quarter का भी closing stock होगा क्योंकि पूरा साल भी 31st March को खतम होगा और आग last quarter भी तो 16,000 यहाँ पे लिखना था 16,250 closing stock चीक है ना ये data हमारे पास available था जो available था वो तो हमने fit कर दिया अब बात करते हैं यहाँ पे production की देखो आपको बोल रखा है किसी भी quarter में कितना produce करना है वो आपको बता रखा है बलकी question में किसी भी quarter में कितना produce करना है उस quarter की sales का 80% और next quarter की sales का 20% तो first quarter में कितना produce करना होगा थर्टी थाउजन का 80% मैं यहाँ पे इसकी calculation लिखता हूँ थर्टी थाउजन इन्टू 80% प्लस next quarter की sales थर्टी सेवन थाउजन पाइव हंड़ड इसका 20% यह total मेरे को first quarter में ही बना के चलना है कितना आएगा यह थर्टी थाउजन का 80% यह आएगा आपके पास थर्टी थाउजन फाइवंडर्ड पहले बागी quarters की भी production निकाल ले जिसकी भी निकाल सकते हैं अच्छा second quarter की production अब निकाले अगर second quarter की sales 37,500 इसका 80% प्लस third quarter की sales का 20% third quarter में कितनी sales है 41,250 प्लस इसका 20% 37,500 इसका 80% यह आजाएगा 30,000 यह total आएगा आपके पास 38,250 ची करा इसी तरीके से third quarter में कितना third quarter की खुद की sales 41,250 इसका 80% प्लस fourth quarter की sales 45,000 इसका 20% ठीक है ना यह आएगा 42,000 एक बड़ी चक कर लेते हैं सही है हाँ जी चलिए तो आपके पास पहले 3 quarters की production आ गई अच्छा इस तरीके से formula लगा कर आप fourth quarter की production नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि fourth quarter की sales का 80% तो मैं कर लूँगा लेकिन फिर इससे अगले quarter की sales नहीं है मेरे पास जिसका 20% करना पड़ेगा तो सर इतना ही कर सकते हैं लेकिन अब एक बात बताओ first quarter पे वापस आ जाते हैं first quarter की sales आ गई first quarter का opening stock है first quarter की production आ चुकी है क्या first quarter का closing stock आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा किता 31,500 plus 10,000 minus 30,000 ये आ जाएगा 11,500 अच्छा एक बात बताओ first quarter का जितना closing है क्या वही एक सिक्ट first quarter का जितना closing है क्या उतना ही second quarter का opening बनेगा बिल्कुल सर तो ये ही आपका second quarter का opening आ जाएगा 11,500 अब second quarter का आपके पास opening stock है sales है production है क्या second quarter की भी closing stock आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा मैं यहां पर लिख भी देता हूँ यह balancing figure आ रहा है चीके ना तो यह आ जाएगा 38,250 plus 11,500 minus 37,500 यह आ जाएगा 12,250 balancing figure इसी तरीके से second quarter का जो आपका closing stock आया है वो third quarter का opening बन जाएगा 12,250 आपके पास third quarter का भी closing stock आ जाएगा 42,000 plus 12,250 minus 41,250 यह आ जाएगा 13,000 balancing figure इसी तरीके से जो आपके पास third quarter का closing आया है वो fourth quarter का opening बन जाएगा 13,000 अब आपके पास fourth quarter की production नहीं थी लेकिन fourth quarter का आपके पास बाकी सारा data आ चुका है sales है, closing stock है, opening stock है production अपने आप आ जाएगी plus 16,250 minus 13,000 यह आ जाएगा 48,250 so this is it यह था आपका first part का answer जिसमें question ने आपसे production budget मागा था I hope आपको समझाया असान था एकदम चलिए आगे बढ़ते हैं आप इस question पे तो first part में तो आपसे यह मागा था यह तो हमने निकाल लिया production budget second part में आपसे मागा है raw material consumption budget in quantity quantity wise बनाना है raw material consumption budget बनाना है और heading में ही लिख रखा था quarter wise बनाना है चिकना आईए तो second part question का raw material consumption budget quantity wise बना रहे हैं quarter wise बनाना है तो वो ही चारो quarters का format बना लिया आपने चलिए अब raw material consumption बड़ी simple सी बात है चारो quarters में कितना कितना produce करना है वो आपके पास आ चुका है first वाले answer से वो pick कर रहे है 31,500 first quarter में second quarter में 38,250 straight away यहाँ से pick कर रहे हूँ third quarter में 42,000 और fourth quarter में 48,250 अच्छा question ने आपको बोला था एक unit का finished good बनाने के लिए कितने units का raw material चाहिए यह देखे इस line में each unit of finished output requires 2 kg of raw material एक बनाने के लिए 2 kg का raw material चाहिए तो यहाँ पे हमने लिखा raw material requirement per unit of output एक unit के output के लिए कितना raw material चाहिए 2 kg ठीकर रहा बस multiply कर देंगे आपके पास raw material की consumption आ जाएगी बिल्कुल ही simple यह तो raw material consumption 31,500 multiply by 2 63,000 kg 38,250 into 2 76,500 kg 42,000 into 2 84,000 kg 48,250 into 2 96,500 kg तो सर यह हो गया आपका second part का answer raw material consumption budget अच्छा उसके बाद third part में आपसे मांगा है raw material purchase budget in quantity and value raw material purchase budget बनाना है आपको quantity wise और value wise ध्यान रखिएगा purchase budget मांगा है quantity और value दोनों में अब एक काम करते हैं देखो बड़ी simple सी बात है हम raw material consumption और production budget तो 4 quarter का बनाते आए क्योंकि हमें सारा काम रखना पड़ेगा इस table में question ने कहा था कि हम पूरे साल की requirement को पहले 3 quarter में मंगवा रहे हैं तो एक काम करते हैं पहले एक working note बना के ना ये निकाल लेते हैं पूरे साल में raw material purchase कितना करना पड़ेगा जितना raw material पूरे साल में purchase करना है उसका 30% पहले quarter में 50% second quarter में और remaining 20% third quarter में quarter wise इसको बना लेंगे तो पहले क्या करना पड़ेगा पहले ये निकाल लेते हैं फिर जो मैंने अभी बोला कि पूरे साल में कितना मंगवाना है चीक है ना और ये मत कहा देना सर consumption आ चुकिए consumption को आइड करके पता लगा लेते हैं पूरे साल में चाहिए कितना पूरे साल में चाहिए कितना ये नहीं निकालना पूरे साल में purchase कितना करना है ये निकालना है चीक है ना आईए तो पहले working note annual purchase of raw material पूरे साल में purchase कितना करना पड़ेगा raw material तो सर पूरे साल में जितना consume करोगे raw material required for consumption भाई जो raw material consumption करने के लिए required है वो तो purchase करोगी करोगे कितना required है सर पहले quarter की production करने के लिए 63,000 का raw material लगेगा दूसरे quarter की production करने के लिए 76,500 kg का raw material तीसरे quarter में 84,000 और फूर्थ quarter में 96,500 kg का raw material चाहिए तो इसका total 63,000 प्लस 76,500 प्लस 84,000 प्लस 96,500 यह total आता है 3,20,000 kg मैं आपकी reference के लिए यहाँ पे लिक भी देता हूँ यह कैसे आया 63,000 प्लस 76,500 प्लस 84,000 प्लस 96,500 तो यह total raw material में को consumption के लिए चाहिए तो यहाँ पर पूट अप कर देते हैं तो पूरे साल का closing stock of raw material 5000 दे रखा है और पूरे साल का opening stock आपको 10,000 का दे रखा है तो यहाँ पर पूट अप कर देते हैं तो पूरे साल का closing stock 5000 माइनस opening stock of raw material जो की 10,000 है तो एक तरह से क्या प्लस पूरे साल में consumption के लिए कितना चाहिए वो तो खरीदेंगे ही प्लस जो closing में बचाना है वो भी खरीदेंगे माइनस जो अल्रेडी खरीदा पड़ा हुआ है opening stock net कितना खरीदना पड़ेगा raw material purchase budget पूरे साल में कितने raw material की purchase budget बढ़ेगा 3,20,000 प्लस 5,000 माइनस 10,000 यह आएगा आपके पास 3,15,000 केजी अब पूरे साल में यह 3,15,000 केजी है यह तीन क्वाटर में purchase किया जाएगा और आपको raw material purchase budget question ने का था quantity as well as value ना दो ठीक है ना आईए अभी तक तो working out पे काम कर रहे थे अब हम main third part के answer पे काम करते है raw material purchase budget quarter wise अब यह मत कहना सर quarter wise बनाना है तो मैं तो 4 quarter का ही बनाऊंगा quarter wise बनाना है लेकिन 3 quarter में purchases कर रहे हैं तो 3 quarter का ही बनेगा और यह आपको quantity and values दुनों में बनाना है ठीक है ना यहाँ पे लिख देते हैं पाटर्स यहाँ उसे quarter की बात कर रहे हैं यहाँ पे लिख देते हैं computations यहाँ पे लिख देते हैं raw material purchase quantity और यहाँ पे दिखा देंगे last column में raw material purchase value ठीक है ना computations वाला column आप ना भी बनाऊंगा चलेगा कोई दिक्कत नहीं है तो सबसे पहले हम quarter one की बात कर रहे हैं पूरे साल की production स्वरी पूरे साल की material purchases का 30% first quarter में मंगवाना है यही बोल रखा तो question में तो पूरे साल में 3,15,000 kg purchase करना है उसका 30% यह आएगा आपके पास 94,500 तो 94,500 kg हमें first quarter में खरीदना है इसी तरीके से quarter two पूरे साल में जितना purchase करना है उसका 50% हम second quarter में purchase कर रहे हैं यह आता है 157,500 kg और पूरे साल में जो purchase करना है उस earning 30% वो हम quarter three में करेंगे तीन लग पराजार का 20% यह आजाएगा 63,000 kg तो आपके पास यह तो बन गया purchase budget सबजाया? अच्छा values में भी निकालना है तो question में एक बरी check कर लेते हैं कि क्या-क्या values दे रखी थी है quarter में first quarter में जो खरीद होगे वो 2 रुपे के हिसाब से table में ही पढ़ रहा हूँ second quarter में 3 रुपे के हिसाब से और third quarter में 4 रुपे के हिसाब से आईए तो first quarter का raw material purchase value कितनी आ जाएगी 94,500 into 2 इसी तरी के second quarter में 157,500 into 3 3 रुपे पर यूनिट के साब से खरीद रहे थे और third quarter में 63,000 into 4 क्योंकि यह आप चार रुपे पर यूनिट के साब से खरीद रहे थे ठीके ना बस यह आपके पास इसका भी answer आ जाएगा 1,89,000 4,72,500 और लास्ट 63,000 into 4 2,52,000 I guess आपको पूरा यह कोश्चन सब्सक्राइब a company has a PV ratio of 40% by what percentage must sales be increased to offset 20% reduction in selling price मतलब कुश्चन यह कहता है पहले कुश्चन को अगर हम understand करें कुश्चन ने आपको यह कहा है कि सर at present कुछ sale quantity बेचते हैं मालूम नहीं कितनी कुछ selling price per unit में बेचते हैं वो भी मालूम नहीं कितनी और total sales आती है इसमें से variable cost minus होती है वो भी sales quantity multiply by variable cost per unit करके और हमारा यहाँ पे कुछ contribution आता है यह जो PV ratio है इस contribution की जो PV ratio है वो है सर हमारी 40% है 40% यह PV ratio हमारी यहाँ पे 40% है मतलब 60% मेरी cost है अब कुश्चन कहता है आने वाले time में यह जो selling price है यह 20% से कम हो जाएगी ठीक है मतलब selling price हो जाएगी सर 20% से कम ठीक है उसके बाद कुश्चन कहता है लेकिन हम contribution उतना ही कमाना चाहते है जितना पहले कमा रहे थे 40% PV ratio का contribution नहीं कह रहा हूँ amount में same contribution कह रहा हूँ 40% का same contribution मतलब PV ratio same क्यों नहीं कह रहा हूँ वो भी अभी बात करता हूँ लेको बड़ी simple सी बात है question कहता है कि at present जो selling price थी आने वाले time में वो selling price 20% से कम हो जाएगी variable cost per unit के बारे में question ने कुछ नहीं का अब मन में सोचिए एक बड़ी selling price per unit आपकी कम हो रही है variable cost में question ने कोई change नहीं का sir अगर पहले selling price कुछ और थी variable cost वही की वही PV ratio उसके हिसाब से 40% आई आने वाले time में अगर selling price कम हो गई और variable cost वही की वही है sir अगर selling price बदल गई तो PV ratio बदलेगी बदलेगी ये तो change होगी होगी मेरे कहने का मतलब है जो PV ratio पहले थी 40% वो आने वाले time में जब selling price कम हो जाएगी तब same PV ratio consider मत कर लेना मैं यहाँ पर contribution का amount same रखने की बात कर रहा हूँ क्यूं कर रहा हूँ? देखिए question ने क्या wordings लिखी है by what percentage must sales be increased to offset 20% reduction in selling price मतलब selling price तो गिर रही है 20% से लेकिन हम यहाँ पे न अपनी sale quantity बढ़ा देंगे इस sale quantity को हम increase कर देंगे और minus करेंगे यहाँ से variable cost इस sales quantity को इतना increase कर देना है कि जो selling price का reduction आया है वो offset हो जाए offset करने का मतलब जितना पहले कमा रहा था सर उतना ही अब कमा लूँ selling price per unit में reduction आने की वजए से मेरी कमाई में फरक ना आ जाए इसलिए selling quantity को बढ़ा देंगे कितना बढ़ाना है वो आपका सवाल है question clear हुआ है पहले अच्छा फिर भी अगर कोई confusion रह जाए सर contribution को same क्यों रख रहे हो जब आप बोल रहे हो जतना पहले कमाना था उतना अब कमाना है सर contribution के आगे income statement का data है नहीं fixed cost बगएरा तो इस question के according कमाना क्या होगा contribution और मैं same contribution amount में क्यों मान रहा हूँ क्योंकि question ने एक keyword लिखा है offset selling price में reduction को offset करने के लिए sale quantity को बढ़ाना है कि selling price में जो reduction आया है वो उसका impact nil हो जाए net of हो जाए इतने से sale quantity बढ़ा दो मतलब obviously इसका क्या है contribution पर फरकना पड़े समझाया और please इस चीज़ को ध्यान रखना PV ratio सर जो पहले 40% थी revised scenario में same PV ratio नहीं हो सकती इसकी गलती मत कर देना क्योंकि simple सी बात सर जब selling price ही बदल गई आने वाले time में तो contribution same कैसे रह सकता है तो PV ratio same कैसे हो सकती ठीक है ना अब शुरू करते हैं मैंने आपको याद होगा class में कई बारी बताया कि अगर आप किसी question में confused हो जाए blackout हो जाए तो सर जो निकालना है उसको x मानिये और x की terms में income statement बनाईये आंसर आपके सामने होगा इस question में बहुत बच्चे confused होते हैं और मेरे को मालूम है अभी भी हुए हैं और जो भी आगे इस question को देखेंगे इस question में confused होते रहेंगे जबकि एक line का सवाल है ये और 5 number बस छोटी सी एक trick है आईये देखते हैं कैसे करेंगे मान लो आपको समझाने के लिए पहले बात कर रहा हूँ मान लो तो मैंने पहले ही लिख दिया suppose और इसी तरीके से इस question की presentation भी paper में हो सकती है ठीक है क्योंकि कोई additional data इस question में देनी रखा आपको अपने मन से data चूज करके बनाना पड़ेगा suppose at present 100 units आप बेचते हो at 10 per unit मान लो ये आपकी at present sale का data है समझाया इसके according आईये present scenario की income statement बनाते है मैंने heading में लिखा हुआ है at present तो present scenario के यहाँ पे कर रहा हूँ इसी के साथ right hand side पे मैं revise scenario का करूँगा इसके according हमने income statement बना ही तो sales 100 units है 10 रुपे per unit के हिसाब से 1000 रुपे की sale minus variable cost contribution अच्छा PV ratio 40% है तो sales thousand उसका 40% यह मैंने present PV ratio apply करी है समझाया तो यहाँ से आपके पास जो contribution आएगा वो आएगा 400 तो balancing figure आपके पास variable cost बच जाएगी अच्छा variable cost units के इसाब से इंकर होती है मतलब 100 units थी अगर तो variable cost per unit at present फिर 6 रुपे आई होगी और इसी इसाब से अगर मैं contribution को भी frame करना चाहूं तो 100 units चार रुपे पर unit के साब से contribution बना होगा यही होगा अच्छा इसी के side पर revised scenario revised situation में question क्या कह रहा है selling price को 20% से कम करना है तो selling price अगर at present मैंने 10 per unit suppose करी थी तो आने वाले time में इसका 80% 20 रुपे की selling price बच जाएगी 8 रुपे की selling price बच जाएगी समझ आया let sales quantity क्योंकि इसी को तो बढ़ाना है कितना बढ़ाना है वही तो निकालना है तो मैंने आपको क्या बताया जो निकालना है उसको x-let कर लो let sales quantity be x तो हमने sales quantity को x-let कर लिया इसकी terms में अब income statement बना दो तो सबसे पहले sales quantity x-let करी selling price per unit 8 आ गई थी revised 8x minus variable cost quantity x multiply by variable cost per unit में question ने कुछ नहीं का जितनी at present variable cost थी 6 रुपे per unit उतनी अब आ जाएगी 6 रुपे per unit मैं आपकी reference के लिए यहाँ पे लिख देता हूँ ऐसे यह हमने same मानी है ठीक है ना क्योंकि question ने कुछ का नहीं तो यह 6x आपकी variable cost आ जाएगी फिर contribution अब contribution तो sir at present वाला ही कमाना है क्योंकि offset करना था same amount और आपकी reference के लिए इसके नीचे लिख भी देता हूँ question ने offset करने को बोला था selling price के reduction को selling quantity के increase से मैं लिख देता हूँ यहाँ पे specify करके question ने है question ने है question has asked to offset reduction in selling price by increase in sale quantity offset का मतलब भी फिर reference यहां पर यह होगी कि contribution same कमाना है जो की 400 है बस आपके पास equation बन गई 8x minus 6x is equal to 400 x is equal to 200 therefore revised sale quantity इस supposed data के according 200 units आ जाएंगी therefore sales quantity shall be increased by percentage में answer देना था कितने से increase कर रहे हो at present मैंने suppose किया था 100 units बेच रहे हैं आने वाले टाइम में फिर 200 units बेच नहीं पड़ेंगी तो सर 200 minus 100 इतने से quantity increase कर रहे हो over and above present की 100 units से तो सर एक तरह से 100% से आपको sale increase करनी पड़ रही है to offset reduction in selling price by 20% ये जो मैंने end में लिखा है ये आपका main answer है I hope आपको समझ आया ये असान था कि आपका study mat का ही question है मेरे खाल से पहला पहला ही question है marginal costing का आपके study mat में आये पढ़ते हैं असान question था ये भी बिल्कुल wonder limited manufactures a single product zest the following figures relate to zest for a one year period पूरे साल के साब से data दे रखा है कि अगर 50% की capacity पे काम किया तो क्या होगा 100% capacity पे काम किया तो क्या होगा तो sir 50% capacity पे काम किया तो 400 units बनाएंगे 100% capacity पे काम किया तो 800 units बनाएंगे sale 8,000,000 और 16,000,000 ताकि आपके पास selling price per unit बगरा आ जाएगी देखते हैं आगे क्या करना है production cost में दो खर्चे हैं एक variable एक fixed अब इसमें अगर rate per unit निकालें variable का 3,20,000 divided by 400 units 800 रुपे per unit इसके हिसाब से यहाँ पे भी per unit same आना चाहिए 6,40,000 divided by 800 तो यह same आ रहा है 800 तो यह खर्चा variable सही बोला है हमने analyze भी कर लिया कि per unit में same है in totality variate किया है variable खर्चा यह तो fixed खर्चा है यह question ने भी बोला है और अगर आप देखेंगे 400 units पे काम किया तो भी 1,60,000 800 units पे काम किया तो भी 1,60,000 ऐसे ही आपको selling and distribution के खर्चे variable और fixed अलग-अलग करके दिरखे है अच्छा the normal level of activity for the year is 800 units तो normal level of activity मतलब वही जो हमारी budgeted activity है हमने सोचा था कि 800 units की activity level मतलब 100% के हिसाब से काम करेंगे यह बात मैंने आपको क्यूं कही क्यूं बताई क्यूं फोकस कर रहे हैं सर नॉर्मल लेवल का मतलब budget फिर मैंने इसे साब से करा होगा मेरे कहने का मतलब है जो overhead absorption rate है कौन से overhead के लिए सर फिक्सड overhead के लिए variable तो पहले ही per unit में होता है fixed के खर्चे को absorb करवाने के लिए जो predetermined overhead rate budgeted fixed overhead divided by budgeted hours या budgeted units करते हैं वो सर आपने 800 units के हिसाब से निकाला होगा rate इस line से ये चीज पता चलती है आगे fixed costs are incurred evenly throughout the year ठीक है and actual fixed costs are the same as budget fixed costs तो जो budget बनाया था उसी को actual मान लो there were no stocks of zest at the beginning of the year तो opening stock नहीं है कुछ भी in the first quarter अब ध्यान दीजिएगा पूरे साल के हिसाब से बात नहीं हो रही है पहले quarter के हिसाब से बात हो रही है मतलब पहले 3 महीनों की बात पहले 3 महीनों में पहले quarter में 220 units बनाई है जिसमें से 160 units बिकी है मतलब सर closing stock होगा देखो पूरे साल का opening stock तो नहीं था पूरे साल का अगर opening stock नहीं है तो पहले quarter का भी opening stock नहीं है लेकिन closing stock तो बचेगा ना 220 बनाई 160 बेच दी तो 60 units का closing stock बचेगा यह है अब आपके पास question आपसे पहले part में मांगा है What would be the fixed production cost तो पहली बात सिरफ production cost के reference में fixed cost के reference में आपसे मांगा है What would be the fixed production cost absorbed by zest if absorption costing is used absorption costing मतलब overhead absorption rate निकालना जैसे आपने overheads के chapter में सीखा था predetermined overhead rate वो पूछा है तो बड़ा असान है यह तो solution 3 तो पहला part fixed production overhead absorption rate budgeted fixed formula लिक देते निकालना budgeted fixed production overhead divided by budgeted units बस इसको apply कर दो तो budgeted fixed production overheads 1,60,000 और budgeted units 800 units यह आ जाएगा आपके पास 1,60,000 divided by 800 200 रुपे पर unit ठीक है जी यह आपके पहले part का answer आ गया अब आजाते हैं अपने second part पे question के second part में ने आपको कहा what would be the under or over recovery of overhead during the period अब इसी पहले part में जो आपने खर्चे का rate निकाला इसके हिसाब से अब under recovered है या over recovered है यह बता दो ठीक है जी तो पहले तो absorbed overhead अब ध्यान रखिएगा पूरे साल के हिसाब से नहीं पहले quarter के हिसाब से काम करना है आपको चीक है ना तो पहले quarter में 220 units बनी हैं और per unit का हमने rate निकाला था 200 रुपे तो एक तरह से मैं यहापे formula भी लिख देता हूँ इसके नीचे refer करके actual अब confuse मत हो जाना overheads के chapter में मैंने actual hours के हिसाब से formula लगाया है कोई दिक्कत थुड़ना है हम यहापे actual units के हिसाब से निकाल रहे है data वैसे है तो actual units multiply by overhead absorption rate ठीक है ना वही वाला formula लगाया है तो यह आ जायेगा आपके पास 220 actual units थी पहले quarter की into 200, 44,000 तो actually में आपने खर्चा absorb करवा दिया 44,000 minus actual overheads अगर किसी के मन में confusion आए, सर आपने एक quarter के हिसाब से क्यों किया है क्योंकि सर आपको absorbed overhead निकालना है, absorbed overhead कैसे आता है actual units multiply by overhead absorption rate, actual units सर आपको पहले quarter की दे रखी है तो जो actual overheads अब आपको लिखना है यहाँ पर, यह भी पहले quarter का लिखोगे तो सर पूरे साल का खर्चा है 1,60,000, proportionately एक quarter का कितना होगा वो निकाल लेंगे तो पूरे साल का 1,60,000 और पूरे साल में 4 quarter तो divided by 4 करेंगे एक quarter का मतलब 3 महीनों का आ जाएगा 40,000 और question ने का था जो budgeted है वही actual है, इसलिए ऐसा कर पाए तो पहली बात मैं नीचे एक और चीज़ reference के लिए लिख देता हूँ budgeted overhead is equal to actual overhead, assumption नहीं है as per question है यह, ठीक है न, यहाँ पर लिखा हुआ है actual fixed costs are the same as budgeted, यह question ने specify किया था, तो आपके पास यहाँ पर आ जाएगा यह तो actual में खर्चा था पहले quarter का 40,000 आपने absorb करवा दिया 44,000 तो यह आ गया over absorbed या over recovered 4,000 ठीक है जी, यह आपके सर second part का answer हो गया, ठीक है न, आईए अब third part पे आ जाते है third part में आपसे question ने मांगा, what would be the profit using absorption costing, absorption costing क्या according profit मतलब cost sheet मांगी है, आईए cost sheet as per absorption अब cost sheet start होती है, opening stock of raw material plus purchases minus closing stock of raw material बगएर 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 वहां से आपको data दे ही नहीं रखा है, अगर आप question को refer करेंगे आपके पास question में सीधा सीधा खर्चों का data production overheads से है तो मतलब हमारा question भी फिर वहीं से start होगा तो factory overheads और production overheads से data start होगा और cost sheet में variable खर्चा हो या fixed खर्चा हो सब आते हैं, हमें यहाँ पे production का खर्चा है, selling का खर्चा है, admin का खर्चा है इस बात की हरार्की से लेना देना है, variable है या fixed है उस बात से हमारा cost sheet में लेना देना नहीं होता, सब ही खर्चे आते हैं तो सबसे पहले, variable, अच्छा पहले quarter के हिसाब से ही बन रहा है, तो यह ध्यान रखना तो पहले quarter में 220 units थी, जो बनी हैं, उन सब पे खर्चा आएगा और variable cost per unit production की 800 रुपे per unit आपने, जब हमने analyze किया था data तब निकाला था मैं इसको यहाँ पे specify भी कर देता हूँ, जैसे 6,40,000 का खर्चा है, divided by 800 units हैं, तो 800 रुपे per unit का ही rate आ जाएगा तो यह variable खर्चा आपके पास आ जाएगा, 1,76,000, अच्छा फिर इसमें fixed का खर्चा, अब 220 units into rate per unit आपने fixed का खर्चा absorb करवाने के लिए 200 रुपे निकाला था, मैं directly लिख रहा हूँ, क्योंकि मैंने already यहाँ पर rate पहले part में निकाल के दिखा दिया है, तो यह 44,000 आ जाएगा, यह खर्चा हमने fixed का पर किन progress नहीं है, तो क्या इसी को यहाँ पर net factory cost लिख सकता हूँ, बिलकुल लिख सकते हैं, सर आपके पास admin का खर्चा भी नहीं है इस question में, तो क्या इसी को cost of production लिख सकता हूँ, बिलकुल लिख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर gross oblique net factory cost, cost of production, लिख सकता हूँ, अच्छा, cost of production में फिर add होता है, opening stock of finished goods, और opening stock भी नहीं है, तो क्या मैं इसी को cost of goods, available for sale भी लिख सकता हूँ, बिलकुल लिख सकते हैं, available for sale, यह आ जाएगा आपके पास, 220,000, ठीक है जी, अब cost of goods available for sale में से फिर minus होता है, closing stock of finished goods, इसी पर value कर देंगे, तो sir, closing stock की units, 220 units बनाई हैं, 160 भी की हैं, तो 60 units closing stock की, into rate per unit, 220,000 आपके पास total खर्चा आया हुआ है, कितनी units का है यह खर्चा, 220 units को बनाने का, तो 220,000 divided by 220 per unit का खर्चा, into 60 units, cost of production पे closing stock को value कर दिया, यह आजाएगा, साथ हजार, यह minus करके आपके पास क्या आजाएगा, cost of goods sold, 1,60,000, अच्छा, अब इसमें add होगा, selling and distribution overheads, उसमें भी आपके पास variable भी है, और fixed भी है, अब पहले तो यह variable का खर्चा भी जैसे पहले variable का खर्चा 220 units के साब से डाल दिया, क्या यह वाला variable का खर्चा भी 220, नई सर, पहले आप cost of production निकालने के लिए खर्चा डाल रहे थे, तो आप जो units बनी हैं उनका खर्चा, अब जो बिकी हैं उनका खर्चा, क्योंकि selling का खर्चा है, तो 3,20,000 divided by 800 से आपके पास per unit का खर्चा आएगा into 160 units, यह आजाएगा आपके पास 64,000, और fixed का खर्चा सर, selling का 2,40,000 है, समझा रहे हैं, यह तो सीधा सीधा into 1 by 4 कर दूँगा, यहाँ तो यह fixed वाला खर्चा तो सीधा सीधा यहाँ से ऐसे आजाएगा, 2,40,000 divided by 4 पर quarter का निकाल लिया हमने, 60,000, चीक है ना, बस आपके पास यह खर्चा भी आज गया, अब यह add करके आपके पास cost of sales आजाएगी, यह आजाएगा, 2,84,000, प्लस profit, आपके पास sales, 160 units बेच रहे हो, selling price per unit, देखो, अब 16,00,000 रुपे की sale है, divided by 800, यहाँ से selling price per unit आएगी, into 160, तो sales आगई आपके पास 3,00,000, बैलंसिंग फिगर आपके पास यहाँ पे profit आजाएगा, 36,000, लेकिन ध्यान रखिएगा, अभी question खतम नहीं हो गया, cost sheet अभी खतम नहीं हो गई है, यहाँ पे, इसके बाद, वापस से इस profit को carry down करेंगे, profit before adjustment, over absorbed, under absorbed का treatment करना है न, 36,000, अब यहाँ पर इतना तो हम अपने second part में निकाल चुके हैं, कि भी यहाँ खर्चा over absorbed है, खर्चा जादा absorbed करवा दिया, जादा खर्चा लिखने की वजएसे आपका profit कम आया होगा, ठीक करने के लिए profit को बढ़ाना पड़ेगा, तो add करेंगे, प्लस over absorbed production overhead from to second part से उठा रहे हैं, चार हजार था, आपके पास 40,000 profit after adjustment आजाएगा, बस यह आपका third part हो गया, I hope समझ आया, चलिए, अब question का आखरी part, fourth part, what would be the profit using marginal costing, income statement बनानी है simple सी, आईए, fourth part, बलकि इसमें reconciliation नहीं मांगी, income statement, I hope यह तो आप सबसे खुझ से हुई गया होगा वैसे question, इसमें as such कुछ था नहीं इस question में, particulars amount, तो सबसे पहले sales, expended income statement बनाने की जरूरत नहीं है, हम अपना जो main format में income statement बनाते हैं, वो ही बनाएंगे, sale minus variable cost वगरा करके, opening closing दिखाने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे, तो sales सीधा सीधा 160 units, और per unit की selling price वो ही आई थी, 16,00,00 sales थी, 800 units के साब से, selling price per unit sales value तो सर सेम आ जाएगी, जो cost sheet में आपने लिखी है, 3,20,000, minus variable cost, अब variable cost में दो खर्चे हैं, जैसे cost sheet में हमें variable fix से लेना देना नहीं होता, खर्चा production का है, admin का है, selling का है, इस बात से लेना देना होता है, ऐसे income statement में हमें इस बात से लेना देना नहीं है, खर्चा production का है, admin का है, selling का है, हमें इस बात से लेना देना है, variable है या fixed है, तो पहले variable उसमें पहले production overhead, production overhead का variable rate हमने 800 रुपे निकाला था और units 160 है, 160 units into 800, इसी तरीके से selling, 160 units और selling का variable per unit, जैसे total 3,20,000 था, divided by 800 units तो ये 400 रुपे पर unit आया, ठीक है ना? आपके पास ये दोनों खर्चे आ जाएंगे, 160 into 800, 1,28,000 और इसी तरीके से 160 into 400, 64,000 ये total आएगा, 1,92,000 तो ये आपकी variable cost आ गई, आपके पास contribution आ जाएगा, ये आगया, 1,28,000, माइनस करेंगे इसमें से fixed cost, अब सबसे पहले है आपके पास production की fixed cost, actual के basis पे बस आपको cost लिखनी है, ध्यान रखिएगा per quarter के हिसाब से, क्योंकि सारा data per quarter का आया हुआ है, 160 units के हिसाब से, जो की first quarter की units थी, selling की, तो fixed का खर्चा, 1,60,000 है production का, into 1 by 4, एक quarter का कितना होगा, इसी तरीके से selling का, total खर्चा है, 2,40,000 है, तो first quarter का कितना होगा, 1 by 4, ठीक है ना, 40,000 है, और यह आ जाएगा, 60,000, तो fixed का total खर्चा, आपका first quarter का 1,00,000 है, आ गया, minus करके आपके पास यहाँ पर, profit आ जाएगा as per your income statement, 28,000, so this is it, यह था सर आपका यह question, बिल्कुल आसान question था, कुछ था ही नहीं इसमें,